वेलकम तो माई चानल गुमनामस्टाइट 786 तो आज इस वीडियो मैं आपको बात कहने वाला हूं एक नया त्रकिस डामा के बारे में जिसका नाव है माई लिटिल गर्ल्ड ये त्रकिस डामा जो नया त्रकिस डामा यह एम-एक प्लैप पर अप्लोड किया गया है तो आज म आपको डिसकास करने वाला हूं कि मैं लोगों को देखना चाहिए और कि लोगों को नहीं देखना चाहिए यह टर्किस आमा कैसा है मैं लिए टिल का total number of season कितने है total number of episode कितने है इसका rating क्या है और इसका story क्या है तो वह सारी बाते में इस वीडियों कीजिम का मतलब होता है my daughter और इसको English में टायटल दिया गए है I कर तो मैं बात करता हूं इसके तो इसका अभी तक मैं बात करता है वह आप समयों ने तौक से अवह आतको थांगेदा है लेकिन जब उसके देखोगे यहां पहई और ने अभी तक जयाधा जाएगा क्योंकि आपको mx player जो है वह आपको एक एपिसोड आपको 45 या 46 मिनट का एक एपिसोड मीड़ता है लेकिन जब इसका original content देखोगे Turkish language में तो वह आपको एक एपिसोड आपको मिलेगा 120 मिनट का 115 मिनट का तो इसलिए mx player जो है वह आपको 120-150 मिनट को break करके 45-45 मिनट का वह number of episode बढ़ा देता है तो हो सकता है कि आपको mx player जो है वह आपको 45-50 एपिसोड तक ले जाए लेकिन इसका original एपिसोड जो है वह आपको को एक चोटी सी बच्ची का कहानी है इसमें मतलो आपने बहुत सारे इंडियन टर्कें ड्रामे भी देखेंगे जिसमें एक बेटी और एक बाप की कहानी होती है एक चोटी से कहानी है तो यह family type की drama और एक बाप और एक बैटी एकानी है अब मैं बात करता हूं कि कीन लोग को देखना चाहिए और कीन लोग को नहीं देखना चाहिए तो इसको बताने से पहले मैं आपको यह बता दूं कि जो लोग family type की drama देखते हैं या फिर बच्चों को तरकिस डामा देखना पसंद करते हैं तो उन लोग के लिए तरकिस डामा काफी बेस्ट है लेकिन जो लोग action type की drama देखते हैं वार ताइप की drama देखते हैं या फिर historical drama द मतलब बच्चे का कहानी है और इसमें एक family type का drama है तो आप इससे अंदाजा लाया सकते हैं कि की लोग को देखना चाहिए और की लोग को नहीं देखना चाहिए तो उमीद करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद नहीं फिर मिलते है नेक्स्ट वीडियो में आज के लबस इ अच्सक्श पूर वाचिए